अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Fari with kitchen. आज हम बनाएंगे Beef pulao। खुशबू ऐसी कि पूरे मोहल्ले में जाए, जायका ऐसा जो ज़ुबान से न जाए। चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एक प्रेशर कुकर लेंगे। अब इसमें वन के जी बीफ डालेंगे। अब इसमें लहसुन के जवे और अदरक पीसेस में कट की हुई डाल देंगे। आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। वन मीडियम साइज़ का प्याज डालेंगे। अब इसमें खड़े मसाले डालेंगे। वन टेबलस्पून ज़ीरा लेंगे। वन टेबलस्पून खुश्क धनिया लेंगे। थ्री पीसेस दालचीनी के लेंगे। वन टीस्पून सौंफ लेंगे। दो कड़ी पत्ता लेंगे। वन टीस्पून काली मिर्च, एक बदियान का फूल, दो छोटी बड़ी इलायची डाल देंगे। वन एंड हाफ टेबल स्पून नमक का डालेंगे। थ्री बोल पानी के डालेंगे जिससे यखनी ज़्यादा बने। हम इसको कवर कर देंगे। इसको अच्छे से प्रेशर को बंद कर लेंगे। पंद्रह मिनट के लिए हम इस बीफ को टाइम पे लगाएंगे। तकरीबन पंद्रह मिनट हो गए हैं। माशाअल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त खड़े मसालों की खुशबू आ रही है। अब देखेंगे गोश्त हमारा अच्छे से गल गया है। ये देखिए अच्छे से गल गया है। नेक्स्ट स्टेप पे आएंगे। एक बर्तन लेंगे, उसमें हाफ कप ऑयल डालेंगे। अब इस गरम ऑयल में हम दो मीडियम साइज़ के बारीक कट किया प्याज डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब दो मिनट हाई फ्लेम पे कुक करेंगे। अब दोबारा इसमें खड़े मसाले डालेंगे। ज़ीरा, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, कड़ी पत्ता, छोटी बड़ी इलायची डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। खड़े मसाले यहाँ पे डालना बहुत ज़रूरी है और इससे खुशबू बहुत ज़बरदस्त आएगी। दो मिनट के लिए कुक करेंगे ताकि प्याज का कलर लाइट ब्राउन आ जाए। लाइट ब्राउन कलर आ गया है। अब इसमें थ्री मीडियम साइज़ चॉप किया हुआ टमाटर डालेंगे। फोर चॉप की हुई सब्ज़ मिर्च डालेंगे। वन और हाफ टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट डालेंगे। वन टेबल स्पून अदरक का पेस्ट डालेंगे। हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीन से चार मिनट तक इसकी भुनाई करेंगे। भुनाई कर ली है। अब इसमें वन कप फेंटी हुई दही डालेंगे। पुलाव में दही का टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आएगा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टू टेबलस्पून नमक के डालेंगे। वन टेबलस्पून धनिया पाउडर के डालेंगे। वन टेबलस्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे। वन टीस्पून गरम मसाला डालेंगे। अब इन सारे स्पाइसेस को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें बीफ डालेंगे जिसे मैंने यखनी से लैदा कर लिया है। अब इसकी पाँच से छः मिनट ठीक ठाक बुनाई करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें। अब इसमें दो बॉल के करीब यखनी डालेंगे जिसे मैंने अच्छे से छान लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो से तीन बॉयल आने तक पका लेंगे। देखिए बॉयल आना शुरू हो गया है। अब इसमें दो गिलास चावल डालेंगे जिसे मैंने एक घंटा भिगो के रख दिया था ताकि पकाते वक्त चावल खिले हुए बने। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बॉयल आने का वेट करेंगे। अब इसे पाँच मिनट के लिए कवर कर देंगे। तकरीबन पाँच मिनट हो गए हैं। पानी ड्राई होना शुरू हो गया है। फ्लेम हाई ही रखेंगे। तीन सब्ज़ मिर्च लेंगे जिसे दरमियान में से कट कर लिया है। अब पुदीना डालेंगे जिससे खुशबू पुलाव की बहुत ही ज़बरदस्त आएगी। फ्लेम लो कर देंगे। अब इसे 20 मिनट के लिए दम पे रख देंगे। तकरीबन 20 मिनट हो गए हैं। बहुत ही ज़बरदस्त Beef pulao की खुशबू आ रही है। माशाअल्लाह बहुत ही खिले हुए चावल बने हैं हमारे। अब इसे डिश आउट करेंगे। आप ईद स्पेशल पे भी ये Beef pulao बना सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। जायका ऐसा कि इसे बार बार खाएं। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त लुक आई है। अगर आपको मेरे ये Beef pulao वाली रेसिपी अच्छी लगी हो, like, share and subscribe to my channel. Thank you.